पिछले वीडियो में हमने जाना था कि अगर हमें ओरल सबम्यूकोसा फाइब्रोसिस हुआ है तो उसके कौन से कारण होते हैं और कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आपको OSMF मतलब ओरल सबम्यूकोसा फाइब्रोसिस की प्रॉब्लम होने की वजह से मुंह नहीं खुल रहा है तो उसके लिए डॉक्टर्स के द्वारा कौन सा ट्रीटमेंट मतलब कौन सा इलाज दिया जाता है। क्या बिना सर्जरी के सिर्फ दवाइयों से हमारा मुंह खुल सकता है? क्या अगर हम इलाज करवाते हैं तो क्या हमारा मुंह पहले जैसा भी खुल सकता है या फिर नहीं? सब कुछ हम डिटेल में इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। Hello friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है Pooja Sahu. जनरली हमारे मुंह के अंदर में तीन से चार उंगली जाती है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति गुटखा, तंबाकू या फिर सुपारी खाता है तो उसका मुंह उतना नहीं खुल पाता है, धीरे धीरे कम होते जाता है। पहले तो तीन उंगली जा रही थी उसके स्टार्टिंग फेज में, उसके बाद में वो खाते ही रहता है तो दो उंगली, फिर उसके बाद में एक उंगली और कुछ कंडीशन में तो एक उंगली भी नहीं जाती है। इसी तरह से OSMF का भी इलाज स्टेजेस पे आधार पर, मतलब उस पर्सन को कितनी प्रॉब्लम है उसके आधार पर डिपेंड करता है कि डॉक्टर्स के द्वारा कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाएगा। सबसे पहले तो हम जानेंगे कि अगर किसी व्यक्ति का स्टार्टिंग है मतलब OSMF होने की शुरुआत है तो उस कंडीशन में डॉक्टर्स के द्वारा कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है। इसके लिए सबसे पहले तो उस व्यक्ति को सुपारी, तंबाकू या फिर जो खर्रा है या गुटखा है उसे बंद करने के लिए कहा जाता है। उसके बाद में उसे मल्टीविटामिन की टैबलेट दी जाती है, लेकिन मल्टीविटामिन में लाइकोपिन रहना बहुत ही ज्यादा जरूरी है क्योंकि लाइकोपिन बहुत ज्यादा हेल्प करता है जो हमें घाव बना है उसे ठीक करने में। यह टैबलेट को दिन में एक बार लेने के लिए कहा जाता है और कंटिन्यू तीन महीने तक के दिया जाता है। इसके साथ ही साथ विटामिन सी की जो टैबलेट आती है च्यूएबल वाली, मतलब जो चूसने वाली टैबलेट आती है वो भी दिया जाता है कंटिन्यू तीन महीनों के लिए। इस कंडीशन के लिए टॉपिकल जो स्टेरॉइडल क्रीम आती है वो लगाने के लिए दिया जा सकता है, जैसे कि ट्रांसिनोलॉन एसिटोनॉइड करके आता है, जो हमें टेस्ट करके जो ब्रांड नेम है उससे मार्केट में आसानी से मिल जाता है। ये जेल फॉर्म में होता है। यह लगाने के बाद हमें 30 मिनट तक के कुछ खाने पीने के लिए सलाह नहीं दी जाती है और यह ध्यान रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि वो जो जेल है वो आपके गले से अंदर ना जाए, मतलब आपके पेट में नहीं जाना चाहिए। इस जेल को अफेक्टेड एरिया मतलब जहां आपको सूजन या दर्द है उन जगहों पे लगाने के लिए कहा जाता है। इसके साथ ही साथ आपको मुंह खोलने वाले जो एक्सरसाइज होते हैं वो भी करने के लिए कहा जाता है। यह ट्रीटमेंट लेने से और अगर आप सुपारी की जो चीजें हैं मतलब गुटखा, तंबाकू या फिर किसी भी फॉर्म में सुपारी खाना बंद कर देते हो और यह ट्रीटमेंट लेते हो तो जो आपकी कंडीशन है उसमें बहुत ज्यादा सुधार देखने को मिलता है। अब हम जानेंगे कि अगर कोई व्यक्ति पर्सन मीडियम स्टेज में है तो उस कंडीशन में डॉक्टर्स के द्वारा कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है। उस कंडीशन में डॉक्टर डायरेक्ट अफेक्टेड एरिया में हाइलुरोनिडेज का इंजेक्शन लगाया जाता है। यह एक तरह का एंजाइम है जो हाइलुरोनिक एसिड को तोड़ता है, जिसके कारण हमारे मुंह के अंदर जो म्यूकोजा होता है उसे ढीला करने में मदद मिलती है। इसके साथ ही साथ अगर सूजन है तो उस कंडीशन में सूजन को कम करने के लिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड का जो इंजेक्शन आता है वो भी लगाया जाता है।
इसके साथ ये ट्रीटमेंट के साथ में उन्हें फिजिकल थेरेपी दिया जाता है, जिससे मुंह खोलने में और काम करने में काफी ज्यादा आसानी मिलती है। अब हम जानेंगे कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो लास्ट स्टेज में है, मतलब 25 mm तक भी उसका मुंह नहीं खुल रहा है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा कौन सा ट्रीटमेंट दिया जाता है। उस कंडीशन में कोई भी इंजेक्शन या कोई भी टैबलेट नहीं दिया जाता है। उस कंडीशन में डॉक्टर सर्जरी करने के लिए कहते हैं, जिससे उस पर्सन को बहुत ज्यादा आसानी होती है खाने में, बोलने में, क्योंकि 25 mm तक भी नहीं खुल रहा है तो उसे बहुत ज्यादा तकलीफ होने लगती है बोलने, खाने, हर चीज में उसे बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। लेकिन जब वो सर्जरी कर लेता है, उससे उसकी जो लाइफ है बहुत ज्यादा आसान हो जाती है। कोई भी स्टेज में आप ट्रीटमेंट करा रहे हो, लेकिन ट्रीटमेंट के दौरान जो सबसे जो मेन रोल निभाता है वो यह है कि आपको ट्रीटमेंट के दौरान जो तंबाकू, गुटखा या फिर सुपारी है वो खाना बंद कर देना चाहिए और ट्रीटमेंट के बाद भी आपको नहीं खाना चाहिए, क्योंकि अगर आपने सर्जरी कराई क्योंकि आपको बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही थी, लेकिन सर्जरी के बाद आपने कुछ टाइम के बाद में फिर से अगर खाना स्टार्ट कर दिए तो आपकी जो कंडीशन है फिर से जैसी की वैसी हो सकती है। अगर हम आग में हाथ भी डालें और जले भी ना, ऐसा पॉसिबल है नहीं। इसीलिए ट्रीटमेंट के दौरान यह जो चीजें हैं उसे छोड़ना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है, क्योंकि OSMF का कोई भी 100% इलाज नहीं है कि अगर आपने ट्रीटमेंट लिए जिससे आपकी जो तकलीफ है वो पूरी तरह, मतलब जितना आपका मुंह पहले खुल रहा था उतना खुलने लगेगा, या फिर अगर आप सर्जरी भी करा लेते हो तो जितना आपका पहले मुंह खुल रहा था उतना नहीं खुलेगा। लेकिन सर्जरी या ट्रीटमेंट कराने से आपको काफी ज्यादा मदद मिलती है, मतलब आपका जो खाने में जो तकलीफ हो रही है वो कम हो जाती है, आप काम कर पाते हो, मतलब बहुत ज्यादा हेल्प करती है। लेकिन अगर आपने गुटखा, तंबाकू, सुपारी खाना नहीं छोड़े तो दुनिया का कोई भी डॉक्टर आपको ठीक नहीं कर सकता। इसलिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि ट्रीटमेंट के दौरान और ट्रीटमेंट के बाद आपको यह खाना छोड़ देना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे हो तो please like, share and subscribe कीजिएगा। Thank you so much friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।